Hello friend, welcome to the channel Pharmacy Dictionary. Fruits and vegetable की सीरीज के सीक्वेंस में आज हम बात करने वाले हैं एक और ड्राई फ्रूट्स के बारे में। ये जो ड्राई फ्रूट्स है इसे हम Pistachio या सिंपली पिस्ता भी कहते हैं। वैसे तो ये प्रोटीन का काफ़ी महंगा सोर्स है, लेकिन इसके जो एडवांटेज हैं वो इसके कॉस्ट को जस्टिफाई भी करता है। Pistachio एक ऐसा मीडियम है जिसको यूज़ करने के बाद हमें काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट मिलेंगे। तो उनमें से कुछ जो मेन मेन है वो कुछ इस तरीके से हैं कि पहला है ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी पजेस करता है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी कहने का मतलब होता है एक ऐसी प्रॉपर्टी और एक ऐसा नेचर जो कि आपके सेल के ऑक्सीडेशन के प्रोसेस को स्लो डाउन करता है। अगर सेल ऑक्सीडाइज होते हैं तो उससे सेल की एजिंग बढ़ती है और उससे आपके जो सेल की डेथ होने की चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। सो एंटीऑक्सीडेंट इसी एजिंग को, इसी ऑक्सीडेशन के प्रोसेस को इनहिबिट करके सेल को एक नया और फ्रेश लाइफ प्रोवाइड करता है। दूसरा, अगर मैं कहूं कि ये विटामिन बी का एक अच्छा सोर्स है तो इसमें कहीं भी कोई गलती नज़र नहीं आएगी। विटामिन बी हमारे मसल्स के लिए, हमारे नर्व के लिए, हमारे ब्रेन के प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है। सो, अगर आपके यहाँ छोटे बच्चे हैं जो अभी स्कूलिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं तो उनके ब्रेन और उनके बॉडी के ओवरऑल हेल्थ के लिए आप इसको दे सकते हैं। ना केवल बच्चे, अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है और प्रेगनेंसी के किसी भी ट्राइमेस्टर में जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं उनके अंदर इस तरह के Pistachio को यूज़ करते हैं, बशर्ते उनको किसी स्पेसिफिक ड्राई फ्रूट से एलर्जी ना हो, तो वो उनके लिए और उनके वूम में डेवलप हो रहे फीटस के लिए काफ़ी यूजफुल होगा, क्योंकि ये प्रोटीन का एक अच्छा और बहुत ही बढ़िया रिच सोर्स होता है। प्रोटीन के अवेलेबिलिटी कारण से जो वूम में डेवलप हो रहा होगा फीटस, उनके वेट में भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और वो बहुत अच्छा नरिश हो सकता है। मॉल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम बहुत आसानी से आप क्लियर कर सकते हैं। अगला जो एडवांटेज है वो है एंटी एजिंग प्रॉपर्टी। अगर हम इस ड्राई फ्रूट्स का यूज़ एक फ्रीक्वेंट इंटरवल पे, एक फ्रीक्वेंट क्वांटिटी में यूज़ करते हैं तो एजिंग के चांसेस को कम कर सकते हैं। बंद तो नहीं कर सकते, लेकिन जो झुर्रियां हैं चेहरे की, जो चेहरे में आपके डार्क सर्कल्स वगैरह हैं या रूखापन है, इनको भी काफ़ी कम करता है। इसके बाद अगर मैं ये कहूँ कि ये स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए यूजफुल होता है तो भी जस्टिफाइड है रिव्यू आर्टिकल के अकॉर्डिंगली। स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए सीधा सीधा रिस्पॉन्सिबल है आपके ब्लड और आपके ब्रेन के बीच में कोऑर्डिनेशन, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी। तो ये ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी को बढ़ाता भी है और आपके ब्रेन के फंक्शन को, जैसा कहा विटामिन बी के केस में, वो बढ़ाता भी है, इसलिए स्ट्रेस को आप आसानी से मैनेज कर सकते हैं। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के लिए, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज को रोकने के लिए या सीधा सीधा कहें कार्डियोवैस्कुलर प्रोटेक्शन के लिए काफ़ी यूजफुल है, क्योंकि इसके अंदर जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट पाए जाते हैं वो आपकी बॉडी में डेवलप हो रहे जो प्लैक है, एथेरोमा है, फैट है, बैड कोलेस्ट्रॉल जिसको हम लोग एलडीएल कहते हैं, उसके डिपोजिशन को कम करता है, जिससे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की जो हेल्थ है वो बढ़ने लगती है, जो प्रॉब्लम हो सकते हैं उनको कम करता है।
आपके स्किन के अपीयरेंस के लिए भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग एक्टिविटी है, विटामिन बी है, तो स्किन के लिए ग्लो का काम करता है अगर इसका हम सेवन करते हैं तो। आपकी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करेगा। और आज के इस पेंडेमिक सिचुएशन में या फिर कभी भी नॉर्मल सिचुएशन में जब कभी भी आप किसी बीमारी से ओवरकम करके होके आते हैं तो डॉक्टर आपको कुछ अच्छे अच्छे फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स खाने की सजेशन देते हैं, क्योंकि इनके कारण से इनके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूएंट है, विटामिन बी है, एंटीऑक्सीडेंट है, प्रोटीन है, वो आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करते हैं और इससे आप लंबे समय तक डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज से अपने आप को बचा सकते हैं। ये आपको डाइजेशन में भी मदद करता है, क्योंकि इसमें फाइबर पाए जाते हैं तो उनके डाइजेशन के लिए यूजफुल है। इनमें कुछ ऐसे केमिकल्स पाए जाते हैं जो डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल डाइजेस्टिव जूस के सिक्रेशन के लिए फैसिलिटेट करने का काम करते हैं और ये आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करेगा। आंखों के लिए, आंखों से एसोसिएटेड जो उनके फंक्शन है, आई साइट के लिए काफ़ी यूजफुल है और इसके साथ साथ इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी की प्रॉपर्टी भी पाई जाती है। एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि आपकी बॉडी में किसी भी तरीके के जो इन्फ्लामेशन हुए हैं या इन्फ्लामेटरी मीडिएटर जैसे हिस्टामिन, साइटोकाइनिन वगैरह हैं, तो इनको वो रोक करके रखता है। ये काफ़ी अच्छा सोर्स है आपके लिए कॉपर के लिए, phosphorous के लिए, पोटेशियम के लिए और मैग्नीशियम के लिए। ये जो पोटेशियम है वो आपके कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के प्रोटेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। वैसे ही अदर टाइप के इसमें जो ब्लड शुगर की पॉसिबिलिटीज हो सकती थी किसी को, उसको भी लो करने का काम करता है। अगर आप अपना वेट मैनेजमेंट करना चाहते हैं, ओबेसिटी को कम करना चाहते हैं, तो भी आपको मदद करेगा। इसमें फाइबर अधिक मात्रा में होते हैं, इसलिए डाइजेशन के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आपके जो कोलेस्ट्रॉल हैं उन कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करने का काम करता है, ताकि किसी भी तरीके से जो एक्सेस में हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल हैं वो ज़्यादा मात्रा में ना हो और केवल वही कोलेस्ट्रॉल रहें जो कि आपके लिए अच्छे हैं, यानी कि गुड कोलेस्ट्रॉल आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं। तो एक चीज़ इसका एक और के साथ मैं कंक्लूड करूंगा, ये आपके जो स्लीप की क्वालिटी यानी कि सोने की जो क्वालिटी है जिसमें हम स्ट्रेस फ्री सो सकते हैं, वो बहुत अच्छा इंप्रूव करता है। सो pistachio बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव है आपके लिए अगर आपको इनमें से किसी भी तरह की प्रॉब्लम है। और जैसा मैंने पिछले बार भी कहा था, ये कोई आयुर्वेदिक या एलोपैथिक मेडिसिन तो नहीं है कि आपके इमीडिएट एक्शंस करना स्टार्ट कर देगा। ये केवल आपके डाइट के एक महत्वपूर्ण पार्ट या कॉन्स्टिट्यूएंट हो सकते हैं जिनका यूज़ करते करते हम अपनी प्रॉब्लम को धीरे धीरे सप्रेस और मिनिमाइज करके रख सकते हैं। सो फ्रेंड, आज के वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की सीरीज अच्छी लग रही होगी और छोटी-छोटी जानकारियां हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं वो आपके और आपके परिवार के छोटे-छोटे बच्चों के लिए भी यूजफुल होंगी। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।